चलिए calls on shares, calls on shares का मतलब क्या होता है? जब आपका दस रुपए का शेयर है, ठीक है, दस रुपए का शेयर है और कंपनी हमेशा आपसे ना टुकड़ों में पैसे मंगाती है, जैसे कि हमने share capital में देखा दो रुपए, तीन रुपए, पांच रुपए ऐसे मंगाती है ना। तो पहले दो रुपए तो एप्लीकेशन पे आ गए, तो उसके लिए तो कोई कॉल थोड़ी ना करने हैं। अब तीन रुपए के लिए हम उनको कॉल करेंगे तो उस कॉल को मांगने के क्या-क्या प्रोसीजर्स हैं वो पूछ लिया जाता है एग्जाम के अंदर। तो सर कहता है कि following are the essential valid call. कब होगा वैलिड कॉल? आपका स्पेशल रेजोल्यूशन बोर्ड मीटिंग में पास होना चाहिए, यानी बोर्ड बैठ के डिस्कस करना चाहिए कि भैया अब अगला कॉल क्या तीन रुपए मंगवा लें, वो सारी बातें होनी चाहिए। Accordance with the article, article में बोला गया है कि भैया कॉल इतने समय के बाद मांगना है, इतने टाइम उसको देना है, उसके अकॉर्डिंग ही मांगना है। The amount, place, time, payment आपको बताना पड़ेगा कि भैया कब देना है, नहीं देना है, कैसे देना है, किस बैंक अकाउंट में देना है, वो सब पहले जानकारी देना होगा मांगने का। यूनिफॉर्मिटी मतलब सबसे बराबर मांगना है, ऐसा नहीं कि कोई किसी से दुश्मनी हो रही है, बोला राम तुम तो बहुत अच्छे हो, तुम तो तीन ही देना, मोहन मुझे तू अच्छा नहीं लगता, तू पूरे आठ रुपए लेके आ, तो ऐसा नहीं हो सकता, कॉल सबसे बराबर मांगना है। तो ये फॉर्म है, ये मैंने सिर्फ और सिर्फ हेडिंग लिया है क्योंकि मैंने इसको पढ़ाया और मैंने समझा दिया और आपको भी पता है कि इसका मतलब क्या है। आप इसको पूरे डिटेल में पॉइंट्स बाय पॉइंट इसके आगे भी कंटेंट लिखना पड़ेगा, इसमें ध्यान रखिएगा। चलिए सर, forfeiture, अब forfeiture शेयर भी सुना है। forfeiture का मतलब क्या होता है? जैसे आपने, आपने दस शेयर खरीदे हैं और दस शेयर के आपने आठ रुपए दे दिए हैं और कंपनी जो है आपसे बाकी के दो रुपए मांग रही है और आप दो रुपए बोल रहे हो मेरे पास पैसे नहीं है भाई साहब नहीं देंगे, तो कंपनी क्या करेगी आपके इस आठ शेयर आठ रुपए को भी क्या कर लेगी, forfeiture कर लेगी। लेकिन forfeiture ऐसे थोड़ी है भाई तू दो रुपए ला और आपने बोला अभी नहीं है, जा तेरे शेयर forfeiture हो गए, ऐसे नहीं, उसको टाइम भी देंगे, सोचने का भी टाइम देंगे, सारी चीजें होना चाहिए। तो कहता है द प्रोसीजर forfeiture किस तरीके से किया जाएगा। तो मैंने कहा ना ये चैप्टर ना अगर आपका कंपनी लॉ उठाओ तो लगभग कंपनी लॉ और कॉर्पोरेट अकाउंट के बहुत सारे पॉइंट्स इसके अंदर सिमिलर मिलते जुलते हैं। कहता है in accordance with the article of association, article of association के हिसाब से होना चाहिए, नोटिस देना चाहिए आपका प्रोस, आपका precedent to the forfeiture. Forfeiture से पहले उसे नोटिस देंगे कि भैया तुम्हारे शेयर forfeiture हो जाएंगे, प्लीज आप पेमेंट कर दीजिए, बार बार उसको रिमाइंडर देंगे, ठीक है ना। Resolution of forfeiture, forfeiture जब हो रहा होगा तो हमें रेजोल्यूशन भी पास करने होगा, चल भाई ये बहुत ढीठ बंदा ये पैसे देगा नहीं, आप रेजोल्यूशन पास करो, forfeiture कर लिया जाए। बोनाफाइड, और आपका ऐसा कोई भी इंटेंशन नहीं होना चाहिए कि आप जानबूझ के forfeiture करो, आप बिल्कुल अनबायस्ड होगी, क्योंकि आप कंपनी के बहुत ऐसे पद पे हो, जैसे मान लेते हैं हमारे देश की गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट अगर हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बीजेपी को नॉर्मली जो माना जाता है, शुरू से बोला जाता है जो कि इतने बड़े पोस्ट पे बैठे हैं कि भाई हिंदू के लिए ज्यादा करते हैं, मुस्लिम के लिए कम करते हैं, ये लोगों का परसेप्शन है एक तरीके से। बट इतने ले, बड़े लेवल पोस्ट पे उन्हें सबको ही साथ लेके चलना पड़ता है जब बड़े पोस्ट पे आते हैं। सेम ऐसे आप इतने बड़े पोस्ट पे बैठ गए हो और अपने इतने बड़े पोस्ट पे बैठने के बाद आप क्या करोगे सर? इतने बड़े पोस्ट पे बैठने के बाद आपकी जिम्मेदारी बनती है यहाँ पे क्या आप सबके साथ इक्विवेलेंट करो। आपका दोस्त है उसने कॉल्स नहीं दिए, उसके तो नहीं forfeiture किए और दूसरे व्यक्ति का आपने forfeiture कर दिया, वहां पे कहाँ की ये आपका इंसाफ है? तो ऐसे सिचुएशन में बोनाफाइड होना चाहिए। बोनाफाइड का मतलब बिल्कुल अनबायस्ड होके, मतलब फेयर आपको डिसीजन लेना पड़ेगा। ये था हमारा forfeiture. अब कई बार ना शेयर्स के ऊपर lien लगा लिया जाता है। lien का मतलब जब्त कर लेना होता है और forfeiture का मतलब भी जब्त कर लेना होता है। lien का मतलब अगर आपने कोई भी कंपनी के कुछ नुकसान कर दिया, मान लेते हैं आप कंपनी घूमने गए और कंपनी का प्रोजेक्टर तोड़ के आ गए, आप तो ऑनर और प्रोजेक्टर तोड़ के, कंपनी ने बोला सर आपको इसका तो कंपनसेशन देना पड़ेगा, आपने बोला सर हम आप कंपनी के नहीं देंगे, नहीं सर हम क्यों देंगे, प्रोजेक्टर टूट गया सर अब कहाँ से देंगे हम पैसे, हम नहीं दे रहे पैसे। तो कंपनी उस शेयर में बोले कि भैया मत दो तुम, आपके जो शेयर पड़े हुए थे हम वो शेयर को कैंसिल कर रहे हैं, उससे पैसे रिकवर कर लेंगे बेच के। इसे बोला जाता है lien। और forfeiture में क्या होगा, भैया दो रुपए दे दे, दो रुपए दे दे, तेरे बाकी है तू दो रुपए दे दे, वो नहीं देगा, ऐसे सिचुएशन में बोला जाएगा शेयर क्या हो गया, forfeiture. देखते हैं nature. Lien is security of डेप्ट, डेप्ट मतलब कुछ आपने नुकसान पहुंचा दिया कंपनी को तो कर्जा ही हो गया, उसके लिए सिक्योरिटी लगा लिया जाता है lien। forfeiture आपका पेनल एक्शन डिफॉल्ट, जो भी आप डिफॉल्ट करते हो क्या शेयर्स के पैसे देने में, उसके लिए forfeiture होता है। एक्साइज रात डेप्ट due to share other dues, कहता है डेप्ट ड्यू ऑन शेयर्स होगा या फिर अदर ड्यूज या किसी के ऊपर ड्यू है। दूसरा एग्जांपल डेप्ट, डेप्ट बार बार कह रहे हैं तो मैं मान लेता हूँ मैंने कंपनी से दो लाख रुपए उधार ले लिए और मैंने कंपनी के अंदर पांच लाख के शेयर भी दे रखे हैं। कंपनी बोल रही है भाई दो लाख दे, दो लाख दे, मैं बोल रहा हूँ मैं नहीं दे रहा दो लाख रुपए, जो करना है कर ले। तो बोले कि ठीक है भाई तेरे शेयर्स को मैं रख लेता हूँ, तो जो तेरा डेप्ट है उसके बदले मैं तेरे शेयर अपने पास रख रहा हूँ, ठीक है। कॉल रिमेनिंग अनपेड, ये कब होगा सर? जब रिमेनिंग अनपेड करोगे तब forfeiture हो जाएगा। Enforcement, enforce by the selling the share, हम बोल देंगे भाई तेरे शेयर बेच देंगे तू मेरे कर्जा दे दे चुपचाप से, नहीं तो तेरा शेयर क्या करेंगे हम बेच देंगे। यहाँ पे बेचा थोड़ी जाएगा। एनफोर्स forfeiture बोलेंगे भैया तू पैसे दे दे नहीं तो तेरे शेयर तो गए, बेचना थोड़ी है, तेरे शेयर गए। इंपैक्ट क्या होगा? No reduction in share capital, share capital पहले जितना था उतना ही बना रहेगा, कोई नहीं फर्क पड़ने वाला, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं उसके शेयर कहीं और बेच रहे हैं तो नंबर ऑफ शेयर्स घटे थोड़ी ना, यहां पे रिड्यूस हो जाएगा हमारा शेयर, क्योंकि जब forfeiture करेंगे तो नंबर ऑफ शेयर्स क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। इसके बाद surplus, surplus from sale of deduct डेप्ट एंड होल्डर को वापस दे देंगे। जैसे कि मान लेते हैं आपके पांच लाख के शेयर थे, मैं दो लाख शेयर बेच दिया आपके, दो लाख रुपए अपना रख लूंगा, बोलूंगा ले भाई तेरा तीन लाख रुपए, बात कहानी खत्म। ये कहता है surplus of the sales forfeiture कहां भेज देता है company, belongs to the company, और इसे कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर दिया जाता है, जो भी पैसा बचता है आपने देखा होगा। तो lien और forfeiture दोनों में होपफुली आपको डिफरेंस समझ में आया होगा, तो आप बिल्कुल इसको अच्छे से पढ़िएगा।